हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 4.2 से क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, give the steps you will use to separate the variable and then solve the equation. यहाँ इस क्वेश्चन में देखिए हमें इक्वेशन दी गई है। कहा गया कि इस इक्वेशन में जो वेरिएबल है उसे सेपरेट करने के लिए आप किस स्टेप का यूज़ करेंगे ये बताना है, और फिर इक्वेशन को सोल्व करना है। इक्वेशन को सोल्व करना है यानी जो वेरिएबल दिया गया है उसकी वैल्यू निकालनी है। तो ए पार्ट देखिए, इक्वेशन दी गई है three n minus two is equal to forty six. इस इक्वेशन में देखिए वेरिएबल है एन, ठीक है, तो हमें एन को यहाँ से सेपरेट करना है, ठीक है। तो देखिए एन को सेपरेट करना है यानी हमें यहाँ से थ्री को हटाना होगा और माइनस टू को हटाना होगा, तभी एन सेपरेट होगा। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ से माइनस टू को हटाएंगे। तो देखिए माइनस टू को कैसे हटाएंगे, क्या करेंगे, दोनों साइड्स हम टू प्लस कर लेंगे। तो adding two to both sides, तो देखिए दोनों साइड्स हम टू प्लस करें यानी दोनों साइड्स टू ऐड करेंगे। इस साइड पे देखिए क्या है, थ्री एन माइनस टू है, यहाँ हम टू प्लस करेंगे इज इक्वल टू, इस साइड पे भी टू प्लस करेंगे तो फोर्टी सिक्स प्लस टू। देखिए ये माइनस के टू है, ये प्लस के टू है, तो ये कैंसिल हो जाएंगे, कट जाएंगे, क्योंकि टू में से टू माइनस करेंगे ज़ीरो ही आएगा। तो एक माइनस का टू और दूसरा प्लस का टू था तो ये कट गए, ठीक है। तो क्या बचा यहाँ, three n is equal to forty six plus two क्या हो गया, फोर्टी एट, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हमें ये थ्री हटाना है, ठीक है। देखिए थ्री एन है यानी थ्री और एन मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ठीक है। थ्री को यहाँ से हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों साइड्स हम थ्री से डिवाइड कर देंगे। तो dividing both sides by three, तो देखिए दोनों साइड्स हम थ्री से डिवाइड कर रहे हैं। ये साइड पे क्या है, थ्री एन, इसे थ्री से डिवाइड करना है यानी इसके अपॉन में थ्री आएगा is equal to forty eight upon three. तो देखिए दोनों साइड्स हम थ्री से डिवाइड कर रहे हैं। देखिए थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, ये दोनों थ्री से डिवाइड हो रहे हैं, थ्री वन ज़ा थ्री, इसे थ्री से डिवाइड करेंगे क्या आएगा, सिक्सटीन। तो एन इज इक्वल टू क्या आया, सिक्सटीन। तो देखिए यहाँ पर वेरिएबल सेपरेट हो चुका है यानी एन को हम सेपरेट कर चुके हैं, ठीक है। और देखिए हमने किस स्टेप का यूज़ करते हुए एन को सेपरेट किया है, इन टू स्टेप्स का यूज़ करते हुए, adding two to both side and dividing both sides by three, इन दो स्टेप्स का यूज़ करते हुए हमने एन को यहाँ पे सेपरेट किया है, ठीक है। और हमें क्वेश्चन को सोल्व करना था यानी वेरिएबल की वैल्यू निकालनी थी, तो वेरिएबल यानी एन की वैल्यू क्या आ गई है, सिक्सटीन। अब बी पार्ट देखिए, इक्वेशन दी गई है five m plus seven is equal to seventeen. अब इस इक्वेशन में वेरिएबल है एम, तो हमें एम को सेपरेट करना है। एम को सेपरेट करना है यानी हमें यहाँ से फाइव को हटाना होगा और प्लस सेवन को हटाना होगा। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ से प्लस सेवन हटाएंगे। कैसे हटाएंगे, क्या करेंगे, दोनों साइड्स हम सेवन माइनस कर देंगे। तो subtracting seven from both sides, यानी दोनों साइड्स में से हम सेवन सब्ट्रैक्ट करें यानी माइनस करें। इस साइड पे क्या है देखिए फाइव एम प्लस सेवन, यहाँ से सेवन माइनस करेंगे, ठीक है, इज इक्वल टू सेवनटीन, यहाँ से भी सेवन माइनस करेंगे। तो देखिए दोनों साइड्स में हम सेवन माइनस कर रहे हैं, ये प्लस के सेवन है, माइनस के सेवन है, तो ये कट जाएंगे क्योंकि सेवन में से सेवन माइनस करेंगे जीरो ही आएगा, तो ये प्लस के सेवन से माइनस का सेवन कट गया। क्या बचा है यहाँ, five m is equal to seventeen में से सेवन माइनस करेंगे क्या आएगा, टेन।
ठीक है, तो देखिए सेवन हम यहाँ से हटा चुके हैं, अब क्या बचा है फाइव एम। ठीक है, अब यहाँ से हमें ये फाइव हटाना है क्योंकि एम को सेपरेट करना है तो ये फाइव भी हटाना होगा हमें। अब देखिए फाइव जो एम के साथ मल्टीप्लाई में है, ठीक है, अब फाइव को यहाँ से हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों साइड्स हम फाइव से डिवाइड कर देंगे। तो dividing both sides by five, दोनों साइड्स हम फाइव से डिवाइड कर रहे हैं। फाइव एम है, इसे फाइव से डिवाइड करेंगे यानी इसके अपॉन में फाइव आ गया, इज इक्वल टू टेन। यहाँ भी इसे फाइव से डिवाइड करेंगे यानी टेन के अपॉन में फाइव आ गया। फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, ये दोनों भी फाइव से डिवाइड हो रहे हैं, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन। तो एम इज इक्वल टू क्या आया, टू। तो देखिए एम यहाँ पे सेपरेट हो चुका है, वेरिएबल सेपरेट हो चुका है और इक्वेशन को सोल्व करना था यानी एम की वैल्यू निकालनी थी, क्या आ गई एम की वैल्यू टू। सी पार्ट देखिए, इक्वेशन दी गई है twenty P upon three is equal to forty. अब इस इक्वेशन में वेरिएबल क्या है, पी। हमें पी को सेपरेट करना है तो हमें यहाँ से ट्वेंटी और थ्री को हटाना होगा। तो देखिए सबसे पहले हम अपॉन में ये जो थ्री है इसे हटाएंगे। तो देखिए थ्री को कैसे हटाएंगे, क्या करेंगे, दोनों साइड्स हम थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो multiplying both sides by three, तो दोनों साइड्स हम थ्री से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। इस साइड पे क्या है ट्वेंटी पी अपॉन थ्री, इसे थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे इज इक्वल टू फोर्टी को भी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी इंटू थ्री। तो देखिए दोनों साइड्स हम थ्री से मल्टीप्लाई करें, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री। ठीक है, ट्वेंटी पी को वन से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी पी आएगा इज इक्वल टू फोर्टी को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। ठीक है, तो देखिए जो अपॉन में थ्री था वो यहाँ से हट चुका है। ठीक है, तो क्या रहा अब ट्वेंटी पी। अब पी को सेपरेट करना तो इस ट्वेंटी को भी यहाँ से हटाना होगा। तो देखिए ट्वेंटी पी का मतलब है कि ट्वेंटी और पी मल्टीप्लाई हो रहे हैं, तो ट्वेंटी को यहाँ से हटाने के लिए दोनों साइड्स हम ट्वेंटी से डिवाइड कर देंगे। So dividing both sides by twenty, तो दोनों साइड्स हम ट्वेंटी से डिवाइड कर रहे हैं। ट्वेंटी पी अपॉन में ट्वेंटी आ जाएगा। ठीक है, डिवाइड करना है यानी अपॉन में ट्वेंटी आएगा, इज इक्वल टू इसे भी ट्वेंटी से डिवाइड करना है तो वन हंड्रेड ट्वेंटी के अपॉन में क्या आ जाएगा ट्वेंटी। ट्वेंटी वन ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी वन ज़ा ट्वेंटी, जीरो से जीरो कैंसिल हो गई, ये दोनों टू से डिवाइड हो रहे हैं, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। तो p is equal to क्या आया सिक्स। तो देखिए यहाँ पर p सेपरेट हो चुका है। ठीक है, और हमें इक्वेशन को सोल्व करना था यानी p की वैल्यू निकालनी थी। p की वैल्यू क्या आई है सिक्स। फोर्थ पार्ट देखिए, इक्वेशन दी गई है three P upon ten is equal to six. इस इक्वेशन में वेरिएबल है p, p को हमें सेपरेट करना है यानी यहाँ से हमें थ्री को हटाना होगा और टेन को हटाना होगा। तो सबसे पहले अपॉन में जो टेन है इसे हटाएंगे। देखिए अपॉन में टेन है, इसे कैसे हटाएंगे, दोनों साइड्स हम टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो multiplying both sides by ten, तो देखिए दोनों साइड्स हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। थ्री पी अपॉन टेन है, इसे टेन से मल्टीप्लाई करा इक्वल टू सिक्स को भी टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए दोनों टेन से डिवाइड हो रहे हैं, टेन वन ज़ा टेन, टेन वन ज़ा टेन। थ्री पी को वन से मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा three P is equal to six को टेन से मल्टीप्लाई करा क्या आया सिक्सटी आया।
ठीक है, तो देखिए इसके अपॉन में जो टेन था वो हट चुका है। अब थ्री को हमें यहाँ से हटाना है, तो देखिए थ्री पी के साथ मल्टीप्लाई में है, थ्री को हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों साइड्स हम थ्री से डिवाइड कर देंगे। तो dividing both sides by three, तो देखिए दोनों साइड्स हम थ्री से डिवाइड कर रहे हैं। थ्री पी इसे थ्री से डिवाइड करें यानी इसके अपॉन में थ्री आएगा, इज इक्वल टू सिक्सटी को भी थ्री से डिवाइड करें यानी इसके अपॉन में थ्री आएगा। थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, और ये दोनों थ्री से डिवाइड हो रहे हैं, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, ज़ीरो। तो पी इज इक्वल टू क्या आया, ट्वेंटी। तो देखिए यहाँ पर पी सेपरेट हो चुका है, ठीक है, और पी की जो वैल्यू आई है वो क्या आई है, ट्वेंटी। ठीक है, तो आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर थ्री सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.